नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों यहां पर आपके लिए लेकर आ गए हैं 200 जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन। इस वीडियो में आपको मिलेंगे इतिहास के भी, भूगोल के भी, साइंस के भी, पॉलिटी के भी, अर्थशास्त्र के, विविध कंप्यूटर, मतलब मिक्स क्वेश्चन खिचड़ी है जो कि आपको एग्जाम में पड़ोसी आएगी और आपको उसको खाना है। 200 के 200 क्वेश्चन याद कर लेना है क्योंकि ये वन लाइनर के फॉर्मेट में है। हमारा ये एक ही लक्ष्य है, कोशिश है आपको कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन याद कराएं। आप हमारे वीडियो देखिए, बार बार उनको सुनिए, याद कीजिए, जिससे जब पेपर देने जाओ ना तो कॉन्फिडेंस बना रहे। चलो तो बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं, याद करना करो स्टार्ट इन क्वेश्चंस को। लोह व रक्त की नीति अपनाने वाला भारतीय सुल्तान कौन था? बलबन था। भारत में सिजदा और पैबोस शुरू करने वाला सुल्तान कौन था? बलबन। श्रीमद् भागवत गीता का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया? जॉन विल्किंस ने। बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? एल्यूमिनियम का अयस्क है। वर्ण व्यवस्था किस सभ्यता की देन है? आर्य सभ्यता की ये देन है। भारत का सबसे प्राचीनतम अजायब घर कहां पर है? कलकत्ता में है। मनुष्य में रक्त का लाल रंग किस हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण होता है? एरिथ्रोसाइट के कारण। प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, जिस जिसने लाइक नहीं किया लाइक जरूर कर देना। प्लानिंग फॉर इंडिया पुस्तक 1934 में किसने लिखी थी? सर विश्वेश्वरैया ने लिखी थी। महाकालेश्वर का ऐतिहासिक मंदिर कहां पर है? उज्जैन में है। किस नदी के किनारे, किसी को पता है? कमेंट करके बताइए। क्षिप्रा नदी या नर्मदा नदी? महाकालेश्वर उज्जैन किस नदी के किनारे है? क्षिप्रा नदी के किनारे या फिर नर्मदा नदी के किनारे? कमेंट करके बताइए। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक, किसे आधुनिक भारत के मंदिरों की संज्ञा दी है? तो भारत के बड़े बांधों को। गुरु गोविंद सिंह का जन्म कब और कहां हुआ? 22 दिसंबर सोलह सौ छियासठ में पटना साहिब में। संविधान की प्रस्तावना में हमारे देश को क्या कहा गया है? तो भारत और इंडिया, ये दो नाम से जाना गया है। भारत के किस प्रधानमंत्री को संसद का सामना नहीं करना पड़ा? तो चौधरी चरण सिंह को। समाधि इनकी क्या, किस नाम से? तो किसान घाट नाम से इनकी समाधि है चौधरी चरण सिंह की। राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी थे। प्रथम बार केंद्र में गठित गैर कांग्रेसी सरकार का प्रधानमंत्री कौन था? तो मोरारजी देसाई थे। पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी और इनके प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई। बीजक किसकी रचना है? तो कबीर दास जी की रचना है बीजक, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। भारत का आखिर अंग्रेजी वायसराय कौन था? तो आखिरी वाला था लॉर्ड माउंटबेटन। करो या मरो का नारा किसने दिया? गांधी जी ने दिया। कब दिया? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। किस सन में दिया था? 1942 में। सेंट्रल मम्यस्य इंस्टीट्यूट फॉर टेक्नोलॉजी कहां स्थित है? तो ये एर्नाकुलम में स्थित है, केरल में। ममस्य, ठीक है। कन्याकुमारी शहर बसा है तो कन्याकुमारी शहर तमिलनाडु में स्थित है। संघ शासित प्रदेश दादर एवं नगर हवेली भारत के किन दो राज्यों के बीच स्थित है? तो ये गुजरात और महाराष्ट्र के बीच में स्थित है।
दादर एवं नगर हवेली। भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है? कर्नाटक, तमिलनाडु, इन दोनों में चंदन की लकड़ी होती है। सबसे ज्यादा कर्नाटक फेमस है चंदन की लकड़ी के लिए। भारत में सबसे ज्यादा रेशम उत्पादित कौन करता है? कर्नाटक सबसे ज्यादा रेशम उत्पादित करता है। नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? छह क्षेत्रों में दिया जाता है नोबेल पुरस्कार। किसने कहा था मध्य रात्रि की चकोर पर जब सागर सोता रहेगा, संसार सोता रहेगा, माफ कीजिएगा यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, भारत अपने जीवन व स्वतंत्रता के लिए उठ जागेगा। पंडित जवाहरलाल नेहरू का ये संदेश है। गद्य एवं पद्य दोनों में किस ग्रंथ की रचना की गई है? यजुर्वेद की। सर्वप्रथम किस महिला ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? सबसे पहले गौतमी ने, उसके बाद नंदा टू, यशोधरा नंबर तीन पर। किस नेता ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? बी आर अंबेडकर जी ने तीनों में भाग लिया है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो पामस्टन ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे अठारह सौ सत्तावन के समय। गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद सिखों का नेतृत्व किसने किया? तो बंदा बहादुर ने किया। नियाग्रा जलप्रपात कहाँ स्थित है? अमेरिका और कनाडा के बॉर्डर पर स्थित है, लेकिन अमेरिका में ही है नियाग्रा जलप्रपात। अललील समाचार पत्र शुरू किया था तो अब्दुल कलाम आजाद जी ने अललील समाचार पत्र स्टार्ट किया था। अलमाट्टी बांध किस नदी पर बनाया गया है? कृष्णा नदी पर यह बांध बनाया गया है। द जिन ड्रिंकर्स पुस्तक किसकी है? तो द जिन ड्रिंकर्स पुस्तक अरुंधति रॉय की पुस्तक है। किस देश की संसद को संसद की जननी कहा जाता है? तो ब्रिटेन की संसद को संसद की जननी कहा जाता है, संसदीय प्रणाली का जनक माना जाता है। चीन में लाल क्रांति कब हुई थी? उन्नीस सौ उनचास में चीन में लाल क्रांति हुई थी। कांसा मिश्र धातु है तो कॉपर और टिन का कांसा मिश्र धातु है। डिएगो गार्सिया एक छोटा द्वीप किस महासागर में स्थित है? यह हिंद महासागर में स्थित छोटा द्वीप है। भाखड़ा नांगल बांध किस वर्ष में बना था? तो उन्नीस में बना था। सार्क की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पचासी में सार्क की स्थापना की गई थी। सामपेंस कहाँ के आदिवासी हैं? तो ये अंडमान और निकोबार के आदिवासी हैं सामपेंस। तेनाली रामा किसके दरबारी कवि थे? <clears throat> तो ये कृष्णदेव राय के दरबारी कवि थे। धौलपुर हाउस किसका कार्यालय है? तो संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी का कार्यालय है धौलपुर हाउस। उनचासवीं समांतर रेखा किन दो देशों के बीच में है? तो अमेरिका और कनाडा के बीच में है। विवेकानंद स्मारक कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है विवेकानंद स्मारक। एक्यूपंचर क्या है? तो सुई से इलाज करने का एक तरीका, और ये चीन ने विकसित किया था एक्यूपंचर का। डायलिसिस का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो गुर्दे का कार्य करने के लिए किया जाता है, किडनी के लिए डायलिसिस। वर्तमान समय में पांचाल किस नाम से जाना जाता है? तो पांचाल का <clears throat> अभी का नाम है पंजाब। रेड क्लिफ सीमा रेखा किस किस के बीच में है? भारत और पाकिस्तान के बीच में। मैकमोहन रेखा किस किस के बीच में है? भारत और चीन के बीच में। पांच नदियों की भूमि कौन सी है? तो पंजाब को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है। अ पैसेज टू इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो E M Forster a passage of India पुस्तक के लेखक हैं फोस्टर।
स्वर्ण मंदिर बना जो बनवाने के लिए किस सम्राट ने भूमि उपलब्ध कराई थी? तो अकबर ने भूमि उपलब्ध कराई थी। शब्द टी किस खेल से संबंधित है? तो गोल्फ में शब्द टी का यूज होता है। गरजने वाला चालीसा रोरिंग फोर्टीज क्या है? तो ये पछुआ पवनों को कहा जाता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर किस दिशा में घूमती है? तो पश्चिम से पूर्व घूमती है पृथ्वी अपने अक्ष पर। निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? अवतल लेंस का यूज होता है। औरंगजेब की मां का नाम क्या था? मुमताज महल औरंगजेब की मां का नाम था। राष्ट्रीय प्रतीक में अशोक चक्र का रंग कैसा है? तो नेवी ब्लू, हल्का नीला, गहरा नीला माफ कीजिएगा, रंग है अशोक चक्र का। अशोक चक्र में आपको कमेंट करके बताना है, भारत के तिरंगे में जो अशोक चक्र बीच में चक्र बना है, बीच में जो चक्र बना है उसमें कितनी तीलियां हैं, कमेंट करिए। भारत के तिरंगे झंडे में बीच में जो चक्र बना है उसमें कितनी तीलियां हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। भारतीय वाद्य यंत्र में सबसे पुराना वाद्य यंत्र कौन सा है? तो वीणा सबसे पुराना है। सेंटीग्रेड्स में सामान्य मनुष्य का शरीर का तापमान क्या होता है? तो सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड, अंठानवे डिग्री फ़ारेनहाइट और 310 केल्विन, ठीक है, 98.6 फ़ारेनहाइट, 310 केल्विन और 37 डिग्री सेल्सियस। अमेरिका में 1776 में किसने आजादी की घोषणा की थी? तो थॉमस जेफर, जेफरसन ने आजादी की घोषणा की थी अंग्रेज अमेरिका में। कौन सा देश 100 वर्षीय युद्ध में शामिल हुआ था? तो इंग्लैंड और फ्रांस 100 वर्षीय युद्ध में शामिल हुए थे। संसार का सबसे बड़ा डाक नेटवर्क किस देश का है? भारत में सबसे बड़ा डाक नेटवर्क है। संसद भवन पर आखिरी हमला किस वर्ष हुआ था? तो सबसे आखिरी हमला हुआ था 13 दिसंबर 2001 में। मुंबई पर हुआ था 26 नवंबर 2008 को। ये भी याद रखना, मुंबई पर 26 नवंबर 2008 और संसद में 13 दिसंबर 2001 में। सल्तनत कालीन सुल्तानों में किसने इक्तादारी प्रथा अपनाई थी? इल्तुतमिश ने इक्तादारी प्रथा अपनाई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे? तो दादा भाई नौरोजी रहे थे। ग्रैंड, इनको बोलते हैं great grand grand old man. किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत से बाहर हुई थी? तो राजा राम मोहन राय जी की हुई थी 1833 में लंदन में। भारत का सबसे बड़ा मछली निर्यातक राज्य कौन सा है? तो केरल सबसे बड़ा मछली निर्यातक राज्य है। वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार कौन सा था? तो टिम बर्नर्स ली, इन्होंने किया था world W W W world wide web का आविष्कार। किस शासक ने महाबलीपुरम के रथ मंदिरों का निर्माण कराया था? नरसिंह वर्मन प्रथम ने कराया था। शिव समुद्रम पन बिजली स्टेशन कर्नाटक राज्य की किस नदी पर बनी है? कावेरी नदी पर बनी है शिव समुद्रम पन बिजली स्टेशन। सबसे उच्च किस्म का कोयला कौन सा है? तो एंथ्रेसाइट सबसे उच्च किस्म का है। और सबसे निम्न किस्म का कौन सा है? तो पिट सबसे निम्न किस्म का है। सिनेगॉग किस धर्म का आराधना स्थल कहलाता है? यहूदी धर्म का आराधना स्थल है सिनेगॉग। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की प्रसिद्ध दरगाह कहां पर स्थित है? अजमेर में गरीब नवाज के नाम से भी ये जाने जाते हैं। सन उन्नीस सौ उनहत्तर में भारत में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था? तो 14 बैंकों का तथा उन्नीस सौ अस्सी में छह बैंकों का हुआ था, याद रखिएगा। मोटर वाहनों में जो है पश्च दृश्य दर्पण के रूप में कौन सा दर्पण यूज किया जाता है? तो पीछे देखने के लिए हमारे मोटरसाइकिल में, गाड़ियों में उत्तल दर्पण लगा होता है। वोट की सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी कब? इकसठवें संशोधन में उन्नीस सौ नवासी में। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो वॉरेन हेस्टिंग सबसे पहले गवर्नर जनरल थे भारत के। भारत के पहले वायसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग भारत के सबसे पहले वायसराय थे। मोहम्मदन अली जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना का घर कहां पर है? तो मुंबई में मोहम्मद अली जिन्ना का घर है। भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग किस राज्य में है? जम्मू कश्मीर में है जवाहर सुरंग। भारत का कौन सा राज्य, अच्छा ये बताइए अटल टनल कहां पर है? मैंने आपसे थोड़ी देर पहले इसके एक वीडियो पहले में बताया था, यदि आपने पिछला वीडियो देखा होगा। अटल टनल किस राज्य में है? कमेंट करके बताइए। अटल टनल देखते हैं किस किस को पता है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का कौन सा राज्य नेफा के नाम से जाना जाता है? अरुणाचल प्रदेश को नेफा के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। लौंग पौधे के कौन से भाग से प्राप्त होता है? तो लौंग जो है ये पुष्प कलिका से प्राप्त होता है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन एग्जाम में। अद्वैतवाद का सिद्धांत दिया था तो श्री शंकराचार्य जी ने अद्वैतवाद का सिद्धांत दिया था। इलायची की पहाड़ियां भारत में कहां स्थित है? तो केरल में स्थित है भारत में इलायची की पहाड़ियां। कई बार क्वेश्चन पूछा गया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लेना, इसको रट लेना। अगला क्वेश्चन देखो, माई म्यूजिक माई लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? पंडित रविशंकर ने पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था माई म्यूजिक माई लाइफ। आम बजट कौन पेश करता है? तो देश का वित्त मंत्री आम बजट पेश करता है। कई बार एग्जामों में पूछा गया क्वेश्चन है, इसको छोड़ना नहीं, याद कर लेना। गांधी जी का प्रिय गीत वैष्णव जन तो तेरे कहिए किसने लिखा? तो नरसिंह मेहता ने इस गाने को लिखा था, इस गीत को लिखा था। कौन से सत्याग्रह के बाद गांधी जी ने साबरमती आश्रम हमेशा के लिए छोड़ दिया था? तो आपका सत्याग्रह हुआ था दांडी मार्च, 22 मार्च 1930 को हुआ था। इसके बाद गांधी जी ने छोड़ दिया था साबरमती आश्रम। एलिसा टेस्ट किसकी जांच के लिए किया जाता है? तो एचआईवी संक्रमण के लिए एलिसा टेस्ट होता है। भेड़ का प्रथम प्रतिरूप क्लोन डॉली किसने तैयार किया था? तो इयान बिलमट ने उन्नीस सौ छियानवे में भेड़ का सबसे पहला क्लोन तैयार किया था, जिसका नाम क्या था? डॉली। प्रसिद्ध चित्र बनी ठड़ी किस शैली पर आधारित है? तो ये किशनगढ़ शैली पर आधारित है। चित्रकला निहाल चंद और राजा सावंत सिंह राजस्थान की बात है, ये याद रखना किशनगढ़ शैली। अगला क्वेश्चन देखिए, विद्युत उत्पाद में प्रयुक्त नाभिकीय रिएक्टर आधारित होता है, तो ये नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है। किस नगर को शाश्वत नगर भी कहा जाता है? रोम नगर को शाश्वत नगर कहा जाता है। बोला जाता है कि ये चेंज नहीं होता, जैसा है वैसे ही है।
भारत में तंबाकू की खेती किस विदेशी शक्ति की देन है? तो पुर्तगाली लेकर आए थे तंबाकू और उन्हें, उन्हीं की देन है तंबाकू की खेती। सबसे पहले रुपए का सिक्का किसने चलाया था? शेर शाह सूरी ने सबसे पहले रुपए का सिक्का चलाया था। क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण में आणविक परीक्षण करने की सक्रिय जो है का कूट क्या था? इसका कूट था ऑपरेशन शक्ति, इसका नाम रखा था, जो हमने सबसे पहले परमाणु परीक्षण किया था, ऑपरेशन शक्ति। मैं ही राज्य हूं और मेरे शब्द ही कानून है, यह किसका कथन था? लुई चौदहवें का फ्रांस। याद रखिएगा, लुई चौदहवें ने कहा था मैं ही राज्य हूं और मेरे शब्द ही कानून है। राइट्स ऑफ मैन नामक पुस्तक किसने लिखी? थॉमस पेन ने राइट्स ऑफ मैन नामक पुस्तक लिखी है। स्पिरिट ऑफ लॉ नामक पुस्तक की रचना किसने की? मांतेस्क्यू ने स्पिरिट ऑफ लॉ नामक पुस्तक की रचना की है। भारत में पहली नियमित जनगणना किसके काल में हुई थी? लॉर्ड रिपन ने सबसे पहले अठारह सौ इक्यासी में नियमित जनगणना कराई थी। एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। नृत्य करती हुई लड़की या जो है की मूर्ति कहां से की मूर्ति थी? ये कहां से प्राप्त हुई थी? तो ये मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुई थी। मोहनजोदाड़ो कहां पर है? पाकिस्तान में। मोहनजोदाड़ो की खोज किसने की थी? राखल दास बनर्जी ने की थी। कब की थी? उन्नीस सौ बानवे की बात है। भगवत गीता किस धर्म, किस धार्मिक पुस्तक का अंग है? तो महाभारत का, और इसको किसने लिखा है महाभारत को? तो वेदव्यास जी ने। महायान या थेरवाद का संबंध किस धर्म से है? तो महायान या थेरवाद का संबंध ये आपका बौद्ध धर्म से है, याद रखिएगा। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसके काल में हुई थी? तो मोहम्मद तुगलक के काल में हुई थी। कार्यकाल था तेरह सौ चौबीस से तेरह सौ इक्यावन। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर और बुक्का ने की थी, याद रखिएगा। आईने अकबरी में कितने कितने भागों में संकलन है? तो आईने अकबरी पांच भागों में संकलन है। आईने अकबरी किसने लिखी? अबुल फजल ने आईने अकबरी को लिखा है। आईने अकबरी किसका भाग है? तो ये अकबरनामा का भाग है आईने अकबरी। संथालों ने अंग्रेजों से विद्रोह कब किया था? तो 30 जून 1855 ईस्वी में। और नेतृत्व किसका था? नेतृत्व किया था सिंधु, कानू, चांद और भैरव ने। बंगाल का स्थायी बंदोबस्त किस, कित, जो है किनके साथ किया गया था? तो जमींदारों के साथ किया गया था स्थायी बंदोबस्त। बंगाल की स्थायी बंदोबस्त कब लागू हुआ था? तो सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू हुआ था। ब्रिटिश कला में प्रथम पर्वतीय स्थल कौन सा बना था? तो ब्रिटिश काल में, ब्रिटिश काल में माफ कीजिए, कला नहीं काल में सबसे पहला पर्वतीय स्थल शिमला बनाया गया था। ब्रिटिश काल में भारत की राजधानी क्या थी? तो ठंड की राजधानी आपकी जो है गर्मी की राजधानी शिमला थी उनकी। महात्मा गांधी की दांडी यात्रा कब आरंभ हुई थी? 12 मार्च 1930 ईस्वी में और 80 सत्याग्रहियों के साथ स्टार्ट हुई थी।
मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? मुस्लिम लीग की स्थापना आपकी 30 दिसंबर 1906 ईस्वी में हुई थी और बांग्लादेश के ढाका में हुई थी। इसके नेता थे आगा खां, सलीमुल्ला खां और मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम लीग के। किस अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हुआ था? तो 1916 में लखनऊ अधिवेशन में इनके बीच में समझौता हुआ था। मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई दिवस कब मनाया था? 16 अगस्त 1946 ईस्वी को जो है ग्रेट कलकत्ता दंगे में सीधी कार्रवाई दिवस मनाया था। भारतीय संविधान सभा का निर्माण किस योजना के अंतर्गत हुआ? कैबिनेट मिशन योजना नवंबर 1946। भारत के अंतिम वायसराय कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन थे। संविधान सभा में निर्धारित कुल संख्या कितनी थी? तो 300 जो है नवासी और दो सौ बानवे जो थे राज्यों से प्रतिनिधि, तिरानवे देशी रियासत से और चार, चार जो है चीफ कमिश्नर थे। कबीर के गुरु कौन थे? तो रामानंद जी कबीर के गुरु थे। अभिनेत्र लेंस रेटिना पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनाता है? तो वास्तविक और उल्टा बनाएगा। स्वच्छ आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? तो प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत नहीं है तो सौर ऊर्जा ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत नहीं है। राष्ट्र निर्माण में बाधा डालता है तो सांप्रदायिकता राष्ट्र निर्माण में बाधा डालती है। कारगिल संघर्ष के दौरान भारतीय सेना ने कौन सा ऑपरेशन चलाया? ऑपरेशन विजय चलाया था। वर्तमान में लोकसभा में अनुसूचित जातियों के लिए कितने स्थानों का आरक्षण है? तो चौरासी सीटों का आरक्षण है। संयुक्त राज्य अमेरिका पर हुए आतंकवादी हमले को किस नाम से पुकारा जाता है? तो 11 सितंबर 9/11 हमला, 9/11 का हमला बोला जाता है। बांग्लादेश की स्थापना कब हुई थी? 26 मार्च 1971 में हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जेनेवा में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना कब हुई थी? 1919 में और सदस्य से एक सौ सतासी। भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल पर कब हस्ताक्षर किए थे? तो 26 अगस्त को 2002 को जापान ने, जापान में अपनाया गया था 11 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे, लागू 16 फरवरी 2005। और ये जो है जलवायु परिवर्तन रोकने के लिए बनाया गया था क्योटो प्रोटोकॉल। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? कूलाम विद्युत आवेश का एसआई मात्रक है। तापमान में वृद्धि से एक चालक के प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो चालक का प्रतिरोधकता बढ़ जाएगी। एक प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति क्या होती है? तो अल्प और ऋणात्मक होती है। एक सामान्य मानव नेत्र के लिए सुस्पष्ट दृश्यता की अल्पतम दूरी कितनी है? तो 25 सेंटीमीटर, यहाँ पर मीटर लिखा है, सेंटीमीटर कर लेना। एक प्रकाश तंतु की कार्य प्रणाली निर्भर करती है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर निर्भर करेगी आपकी ऑप्टिकल फाइबर प्रकाश तंतु की कार्य प्रणाली। निरोधी विभव अति लघु होगा तो लाल और ज्यादा सबसे ज्यादा होगा नीले के लिए।
तट जो है तट स्थलता वक्र मूल बिंदु की ओर होती है तो ये उन्नतोदर रेखा होती है। भारत में एक रुपयों के नोट कौन जारी करता है? भारत सरकार जारी करती है एक रुपए के नोट। गेहूं की अर्ध वामन किस्म का विकास किसने किया था? तो नॉर्मन ई बोरलॉग ने किया था अर्ध वामन विकास जो है किस्म का विकास। बेकर पीस्ट का उपयोग कौन से खाद्य उत्पाद के लिए होता है? तो ब्रेड के लिए बेकर पीस्ट का उपयोग होता है। ग्रीन हाउस गैस नहीं है तो सल्फर डाइऑक्साइड नहीं है, और कौन कौन सी होती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और जलवाष्प, ये ग्रीन हाउस गैस हैं। दो आवेशित कणों के बीच की दूरी दोगुनी करने पर उनके बीच का बल कितना हो जाएगा? तो बीच का बल चार गुना हो जाएगा। कौन सा प्रभाव प्रकाश तरंगों की प्रकृति दर्शाता है? तो व्यतिकरण दर्शाता है। हाइड्रोजन परमाणु के स्पेक्ट्रम में कौन सी श्रेणी आती है? तो लाई जो है लाइमैन, बामर, पाशन और बैरिकेट। कौन सा व्यष्टि अर्थशास्त्र का अध्ययन है? उपभोक्ता संतुलन। राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं है तो घरेलू सेवाएं, मध्यमवर्ती वस्तुएं और स्थानांतरण आय। प्रत्यक्ष कर कौन कौन से होते हैं? तो निगम कर, संपत्ति कर और आय कर, ये प्रत्यक्ष कर होते हैं। अप्रत्यक्ष कर कौन कौन से हैं? तो सेवा कर और वैट अप्रत्यक्ष कर हैं। हड़प्पा सभ्यता का कौन से स्थान हरियाणा में है? तो बलवानी, बनवानी, मिथा, मिताथल और राखीगढ़ी, ये आपके हड़प्पा सभ्यता के हरियाणा में स्थल हैं। मनुस्मृति का संकलन कब हुआ था? तो 200 ईसा पूर्व में हुआ था। बौद्ध धर्म में मुक्ति मार्ग, मोक्ष का साधन क्या है? तो अष्टमार्ग है। विजयनगर साम्राज्य का प्रथम राजवंश कौन सा था? संगम वंश था। बाबर की आत्मकथा का नाम क्या है? तो बाबरनामा, तुजुक ए बाबरी तुर्की भाषा में है। पहाड़िया लोग खेती के लिए कौन से उपकरण का प्रयोग करते हैं? तो कुदाल का उपयोग करा जाता है। 1977 ईस्वी में पहले से पहले भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की राजधानी क्या थी? तो कलकत्ता थी। महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह का आरंभ किया था 1940 41 में अक्टूबर दिसंबर के महीने में। मुस्लिम सांप्रदायिकता के उदय का मुख्य कारण क्या था? तो वहाबी आंदोलन और सर सैयद अहमद खां द्वारा सांप्रदायिक प्रचार, अंग्रेजों की फूट डालो शासन को नीति। अखिल भारतीय हिंदू महासभा की स्थापना कब हुई थी? तो 1915 ईस्वी में मदन मोहन मालवीय जी ने की थी। निर्दोष लोगों की हत्या से विभाजन था किसने कहा? तो निर्दोष लोगों की हत्या से विभाजन था ये पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में हुआ? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, अस्थायी अध्यक्ष भी कहे जाते हैं इनको, और 9 दिसंबर 1946 में हुआ था ये। भारतीय संविधान कब पारित हुआ था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित हुआ था, लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। भारतीय संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। चौथी लोकसभा के चुनाव किस वर्ष हुए थे? तो उन्नीस सौ सड़सठ में हुए थे। प्रथम लोकसभा के चुनाव किस वर्ष हुए थे? तो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुए थे। पांचवें आम चुनाव के बाद भारत के पीएम कौन थे? उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी। कांग्रेस पार्टी द्वारा गरीबी हटाओ नारा कौन से लोकसभा चुनाव में प्रमुख था? तो पांचवें उन्नीस सौ इकहत्तर में यह प्रमुख नारा था। किस राज्य में नवनिर्माण आंदोलन चला? गुजरात में चला था। शुरुआत हुई थी 20 दिसंबर 1973 से 16 मार्च 1974 तक। भारत में नई आर्थिक नीति कब अपनाई गई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति लागू हुई थी। भारत में नई आर्थिक नीति किसके काल में अपनाई गई थी? तो पीवी नरसिम्हा राव जी के कार्यकाल में अपनाई गई थी। रूस में साम्यवादी क्रांति कब हुई थी? 1917 में हुई थी। अर्थशास्त्र में स्थिर ऊपरी लागत क्या का अर्थ क्या होता है? तो मांग के साथ ना बदलने वाली लागत ऊपरी लागत, स्थिर ऊपरी लागत कहलाती है। राष्ट्रीय आय की गणना में नहीं माना जाता तो महिलाओं द्वारा घरेलू कार्य नहीं माना जाता है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधेयक की परिभाषा देता है? अनुच्छेद 110। किस स्थितियों में के अंतर्गत संसद का एक सदस्य निर्हित किया जा सकता है? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? यदि वह भारत सरकार के अधीन लाभ पद धारण करता है, यदि किसी भी कानून द्वारा अयोग्य घोषित किया जाता है, यदि वह अनुमुक्त दिवालिया है। इलाहाबाद का पुराना नाम क्या था? प्रयागराज था, फिर से प्रयागराज कर दिया नया नाम भी। दिल्ली के किस सुल्तान ने, दिल्ली के सुल्तान की कुछ कुछ आज की कागजी मुद्रा की सतह तरह टोकन मुद्रा किसने चलाई थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने चलाई थी कागजी मुद्रा की तरह टोकन मुद्रा। बंगाल का वजन किस वर्ष रद्द कर दिया गया था? तो 1911 में रद्द कर दिया गया था। मध्यकालीन भारत में जामदानी बुनाई का सबसे महत्वपूर्ण केंद्र कौन सा था? तो ढाका बांग्लादेश था। प्रार्थना समाज किस धर्म के अंतर्गत एक सुधार आंदोलन था? हिंदू धर्म के अंतर्गत। बॉम्बे हाई अपने किस धरोहर के लिए जाना जाता है? तो पेट्रोलियम के लिए जाना जाता है। एक विद्युत रूम हीटर की कुंडली को क्या कहा जाता है? एलिमेंट कहा जाता है। पेचिस और तथा मलेरिया जैसी बीमारी किसके द्वारा फैलती है? तो एक कोशी प्रोटोजोआ के कारण। ऑक्सीजन युक्त हवा को शरीर में लेने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो प्रश्वसन कहलाती है। ऑक्स, ऑक्साइड प्रकृति में अम्लीय किस तरह के होते हैं? तो अधातु होते हैं। भौम जल स्तर के नीचे पाया जाने वाला जल क्या कहलाता है? भूजल कहलाता है। जब उत्पादन का स्तर शून्य होता है तब स्थिर लागत होती है, धनात्मक होती है। किस बाजार में विक्रय लागतों का महत्व होता है? तो एकाधिकार बाजार में विक्रय लागतों का महत्व होता है। राष्ट्रीय आय का अध्ययन होता है तो समष्टिगत अर्थशास्त्र में। भुगतान शेष में क्या शामिल है? तो दृश्य मदें, अदृश्य मदें और पूंजी अंतरण। दोहरी गणना की समस्या किस विधि में होती है? तो उत्पाद विधि में होती है। सिलिकॉन एसआई को पी प्रकार अर्धचालक बनाने में कौन सा अपमिश्रक उपयुक्त नहीं होता है? तो पी फास्फोरस नहीं होता है। हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा कितनी होती है? Two point one eight into ten to the power minus eighteen joule.
तरंग दैर्ध्य सबसे कम है, तरंग दैर्ध्य सबसे कम है गामा किरणों की। भेदन क्षमता सबसे अधिक किसकी है कमेंट करके बताइए, अल्फा बीटा गामा में से। तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा है लघु रेडियो तरंगों की, एक्स किरणों की और ब्लू लाइट की। वृहद उत्पादन पद्धति से बनी विश्व की पहली कार कौन सी है? तो टी मॉडल फोर्ड 1908 में बनाई गई थी। ये हो गए आपके 200 क्वेश्चन। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। यदि पहली बार चैनल पर आए हैं पूरे क्वेश्चन पढ़े। अगला पार्ट चाहिए कमेंट बॉक्स में पार्ट 2 लिख दीजिएगा, हम वेट करेंगे आपका। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।